नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. अगर आप पाँच सौ रुपये का लोन ले लेंगे बैंक से और लोन नहीं चुकाएंगे तो क्या होता है आपके साथ? अगर आप किसान हैं, मजदूर हैं, साधारण मेरे जैसे आदमी हैं और आप बैंक का पाँच सौ, दो सौ, दस हज़ार, बीस हज़ार, पाँच लाख, चलिए पाँच करोड़ रुपए ले लेंगे तो आपके साथ क्या होगा? अभी पता है सरकार जो हमारी चल रही है उसमें सबसे बड़ा उनका हथियार है पहले सीबीआई, फिर ईडी, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट। आपका पच्चीस हज़ार का ट्रांजैक्शन इधर उधर होगा तो आपको ईडी की जांच भेज दी जाएगी। ये आपके साथ हो सकता है अगर आप इस देश के आम आदमी हैं, और अगर आप S C, S T, O B C, minority के लोग हैं तब तो आपको खीरा चोरी के आरोप में जेल भेज दिया जाएगा। इस देश के सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट जो कैदी हैं वो खीरा चोरी के आरोप में S C, S T, O B C, minority के लोग जेल में हैं। अगर आप जनरल कैटेगरी से भी हैं और गरीब हैं तो भी आपको जेल जाना पड़ेगा। और हमारे प्रधानमंत्री ने कहा था कि न खाऊंगा न खाने दूंगा, लेकिन विडंबना देखिए कि जितने बैंक लुटेरे हैं वो इस सरकार में या तो विदेश चले जा रहे हैं या जेल के बाहर मजे कर रहे हैं। अब जो नया मामला आया है बधावन बंधु का, YES BANK का नाम सुने थे ना आप लोग। YES BANK ने पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ का घोटाला किया था। सैंतीस सौ करोड़ का संपत्ति जो है वो कपूर, राणा कपूर के पास थी। आरोप है कि सात सौ पचास करोड़ सिर्फ YES BANK का बधावन बंधु ने लिया था, हाउसिंग कंपनी चलाते थे। और साठ दिन के अंदर ईडी, जो अमित शाह के अंदर और सरकार के अंदर काम करती है, वो साठ दिन के अंदर ईडी जो है वो चार्जशीट दाखिल नहीं करती है और बधावन बंधु को जमानत मिल जाती है। अब सवाल उठता है कि ये ईडी क्या कर रही थी? ये एनआरसी प्रोटेस्टर्स को पकड़ रही है, मुसलमानों को पकड़ रही है। ये ठीक वैसे ही हो रहा है जैसे पुलिस वाले पत्रकार को गिरफ्तार कर रहे हैं यूपी में, लेकिन रेपिस्ट नहीं पकड़े जा रहे हैं। वो, वो सामाजिक कार्यकर्ताओं पर केस दर्ज कर रहे हैं, लेकिन चोर, गुंडा, मवाली, लुटेरा, डकैत नहीं पकड़ा जा रहा है, विकास दुबे नहीं पकड़ा जाता है इनसे। तो समझिए कि ईडी जो है वो साठ दिनों में चार्जशीट दाखिल नहीं कर पाते और उनको जमानत मिल जाता। तो क्या समझा जाए, क्या सरकार उनको बचा रही है? ईडी का क्या काम था, क्या कर रही थी? जब सात सौ पचास करोड़ के घोटालेबाज के खिलाफ आप पेपर दाखिल नहीं करते हैं तो आप रिया चक्रवर्ती सुशांत मर्डर केस में जाके एफआईआर, अ, जांच कर रहे हैं, तो रिया चक्रवर्ती पर जांच होगा लेकिन इस पर जांच नहीं होगी। सात सौ पचास करोड़ लेके आदमी मजे कर सकता है। पचास लोगों की मौत हो चुकी है कम से कम एक्सिस बैंक वाले मामले। तो सोचिए सरकार कैसे काम कर रही है। विजय माल्या फरार, नीरव MODI फरार, मेहुल चौकसी फरार, वो कौन एक MODI था, ललित MODI, वो फरार, बधावन बंधु जमानत पर बाहर, सहारा वाला मजे कर रहा है। तो समझिए सरकार कैसे चल रही है। और इस देश का गरीब आदमी जो है वो दो रुपए के चलते जेल में सड़ता रहता है, बिना जमानत के जेल में सड़ता रहता है। और ऐसे जो धन्ना सेठ हैं वो मजे करते हैं। और MODI जी क्या कहते हैं, मैं न खाऊंगा न खाने दूंगा। अगर आप लोग को लगता है कि इस देश में कुछ बढ़िया हो रहा है तो आप लोग भ्रम में जी रहे हैं। इस देश में वैसे ही सब कुछ हो रहा है जो पहले हो रहा था, बस पहले और आप में इतना फ़र्क है कि पहले आप आवाज़ उठा सकते थे, आप जाति में, धर्म में, मजहब में नहीं बटे हुए थे। अब आप आवाज़ भी नहीं उठा सकते। अब अगर आप सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे तो आपको जेल में डाल दिया जाएगा। जैसे रूस में जो हो रहा है, पुतिन जो हमारे साहब के दोस्त हैं वो विपक्षी नेता को जहर खिला देते हैं और वो विपक्ष का नेता जो है उसको इलाज करने के लिए जर्मनी जाना पड़ता है। तो इस देश में तमाम विरोध की आवाज़ को दबाया जा रहा है, पुलिस के नाम पर, ईडी के नाम पर, सीबीआई के नाम पर। और वही ईडी सीबीआई, वो सीबीआई सोचिए कि नजीब गायब हो गया, सीबीआई जांच हुई। सुशांत मर्डर केस में क्या चल रहा है, मैं भी बिहार से हूं, सुशांत को लेकर जितना हो रहा है ये सिर्फ राजनीति हो रही है। अगर बीजेपी की सरकार होती महाराष्ट्र में तो सुशांत को लेकर कोई बात नहीं होती। अगर यही सुशांत का मर्डर बिहार में भी होता तो भी बात नहीं होती। वहां सिर्फ चूंकि कांग्रेस और उद्धव ठाकरे की सरकार है और अर्नब गोस्वामी पर एफआईआर दर्ज है, इसलिए अर्नब को मौका चाहिए था। चलिए अच्छी बात है, अर्नब ने अपनी आ, आ, सुशांत मामले की जांच हो सीबीआई, लेकिन ये सात सौ ईडी भी जांच हो रही है चक्रवर्ती, लेकिन ये 750 करोड़ रुपए लेके जो जमानत मिल जा रही है, इसके लिए आप किसको दोषी मानते हैं? इसके लिए MODI जी दोषी नहीं है तो फिर टू जी थ्री जी जो झूठा मामला था उसके लिए मनमोहन सिंह कैसे दोषी हैं, मायावती कैसे दोषी हो जाती है, अखिलेश कैसे? तो जानबूझकर इस देश में S C S T OBC minority के नेताओं को फंसाया जाता है। और जो धन्ना सेठ है, और मैं बता दूं इस देश में एक भी धन्ना सेठ S C S T OBC minority का आदमी नहीं है। तो सोचिए किस तरह से लुटेरों को बचाया जा रहा है और आपको कहा जा रहा है टीवी अखबार के जरिए कि सब अच्छा चल रहा है। इस पर कोई बहस नहीं होगी, कोई प्राइम टाइम शो नहीं होगा। प्राइम टाइम शो इस देश में होता है हिंदू मुस्लिम पर, मॉब लिंचिंग पर, आरक्षण के खिलाफ। ये मामला सुप्रीम कोर्ट भी नहीं जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में तो सब कुछ क्लीन चिट मिल के आ रहा है। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।